जोहार दोस्तों, मैं Ranjit Kumar Study4Goals पर आप सबों का स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज के इस लेक्चर से हम एक नई शुरुआत कर रहे हैं। मतलब नई शुरुआत कहने का सेंस यह है कि अगर आप JSSC CGL 2023 खोरठा का सिलेबस देखेंगे तो आप पाएंगे कि जो सिलेबस है वह तीन भागों में बटा है। पहले भाग में आपको व्याकरण पढ़ना है, दूसरे भाग में आपको पद्य साहित्य पढ़ना है और तीसरे भाग में आपको गद्य साहित्य पढ़ना है। तो दूसरा भाग जो पद्य साहित्य है उसको देखेंगे फ्रेंड्स तो आप पाएंगे कि सबसे पहले आपको लोकगीत पढ़ने हैं, मतलब 10 लोकगीत पढ़ने, विविध लोकगीत पढ़ने, जो कि अच्छे से क्लियरिफाई सिलेबस में नहीं है कि कौन सा लोकगीत पढ़ना है, वो उस पर हम लोग चर्चा करेंगे। दूसरा जो है फ्रेंड्स वह है एक पथिया डोंगल महुआ का पहला 10 कविता पढ़ना है, जिसे मैं पूरा पढ़ा रखा हूँ। वहाँ पे मैं 11 क्लासेस ले रखा हूँ और पूरे डिटेल में आपको पढ़ा दिया हूँ नोट्स के साथ। अब हम पढ़ेंगे फ्रेंड्स शिष्ट गीत। उसी सेक्शन में, मतलब उस खंड ग को देखेंगे, पद्य वाला भाग, पोइम वाला भाग, तो उसमें 3 भाग मिल जाएगा आपको। पहला मैं बताया कि लोकगीत, दूसरा एक पथिया डोंगल महुआ के 10 कविता, और तीसरा जो है फ्रेंड्स वह है शिष्ट गीत। शिष्ट गीत कहने का सेंस वैसे गीत जिनके रचवैया का मतलब जिनके रचवैया ज्ञात हैं, तो उसी का यह पहला क्लास है। पहले क्लास में फ्रेंड्स हम लोग देखेंगे पुस्तक, संपादक और संकलनकर्ता से संबंधित प्रश्नों को और उनके बारे में डिटेल में जानेंगे। बाकी मैं बता दूं फ्रेंड्स कि जो यहाँ से प्रश्न पूछे जाने का रेशियो है ना, वो 50 रेशियो 50 है। मतलब जितने प्रश्न 10 कवि, 10 गीतों से, मतलब 10 शिष्ट गीतों से पूछा जाएगा, उतने ही प्रश्न फ्रेंड्स आपको ये पुस्तक, संपादक और डोंगवैया या संकलनकर्ता से संबंधित पूछ लिए जाते हैं। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, इस वीडियो को अंत तक देखिए, आपको खुद ब खुद समझ में आ जाएगा। और अगर आप प्रीवियस ईयर वगैरह के क्वेश्चंस देखेंगे तो भी आपको समझ में आ जाएगा। तो यह जो आज का वीडियो है वो आने वाले 10 वीडियो के इक्विवेलेंट है और बहुत कम समय में यह वीडियो क्लियर कंप्लीट कर दूंगा मैं। Study4Goals की जो कंटेंट होते हैं फ्रेंड्स वो एग्जाम ओरिएंटेड होते हैं। मतलब अगर आप ज्ञान का प्राप्ति के खोज में घूम रहे हैं ना, तो जाके एमए में और ये क्या कहते हैं बीए में एडमिशन करवाइए। और अगर आप एएसओ बनने की तल, तलाश में हैं तो यह कंटेंट बिल्कुल आपके लिए है, ठीक है। तो चलिए थोड़ा समय हम लोग आपके समय का ख्याल रखते हैं और बहुत कम समय में कंटेंट डिलीवर करते हैं। थोड़े से कंटेंट लेट ज़रूर आते हैं, लेकिन जो आते हैं प्रॉपर आते हैं, ठीक है। तो चलिए हम लोग आपका समय ज़ाया नहीं करते हैं और आते हैं कंटेंट पे। उससे पहले बता दूं फ्रेंड्स, यदि आपको किसी प्रकार का क्वेरी रहता है या फिर आप खोरठा के खास क्वेश्चंस के क्वेश्चंस को क्विज के रूप में देना चाहते हैं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैं रेगुलर क्विजेज़ कराता हूँ। तो अगर आप इंस्टाग्राम यूज करते हैं तो मुझे फॉलो कीजिए और किसी प्रकार का क्वेरी भी रहे तो वहाँ पे आप पूछ सकते हैं। मैं अपने ड्यूटी आवर में भी जब भी फुर्सत में रहूँगा तो अपने स्तर से बेस्ट आंसर करने का प्रयास करूँगा। इसके अलावा आप टेलीग्राम से Study4Goals के टेलीग्राम चैनल से जुड़ के भी क्विज का हिस्सा बन सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स, आज इवनिंग तक एक और क्लास आएगा, वह है एक पथिया डोंगल महुआ का लास्ट क्लास, क्लास बारहवां, जहाँ पे hundred plus most expected question मैं लेकर आऊँगा। इसका पूरा पीडीएफ मैं बना रखा हूँ, बस इसे रिकॉर्ड करना है, जो कि आज इवनिंग तक रिकॉर्ड हो जाएगा, टेन पीएम तक आ जाएगा। बाकी पाँच हज़ार प्लस बंदे खोरठा क्विज जिससे जुड़ जुड़ रहे हैं, कहाँ पे, टेलीग्राम पे। इन सब का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे रखा हूँ, ऐप का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा हूँ, तो इन सब जगह से जुड़ जाइएगा। ये कुछ इंपॉर्टेंट थे, आपको जानना चाहिए। चलिए आते हैं टॉपिक पे। तो यह जो आज का क्लास है फ्रेंड्स, किन किन एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, तो JSSC CGL 2023 के लिए, स्नातक प्रशिक्षित सहायक आचार्य सिक्स टू एट के लिए, नगर पालिका सेवा संवर्ग, JSSC CGL विशिष्ट योग्यता और औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी 2023, इन सारे एग्जाम का सिलेबस में जो खोरठा का सिलेबस है वह यही है। खंड ग हमने भी चर्चा किया, उसमें खोरठा भाषा लोकगीत, इसे हम लोग रहने देते हैं, थोड़ा सा मैं बता ही देता हूँ। इसमें आपको परिभाषा पढ़ना है, परिचय पढ़ना है, वर्गीकरण पढ़ना है। तो ये जो परिभाषा, परिचय और वर्गीकरण वाला बात है फ्रेंड्स, यह मैं ऑलरेडी एक वीडियो में बता रखा हूँ, जिसे लगभग सत्रह हज़ार प्लस लोगों ने देखा है। और यहाँ पे मतलब खोरठा लोकगीत होता क्या है, उसका इतिहास क्या है, या फिर उसका वर्गीकरण कैसे है, वह मैं बता रखा हूँ। बाकी एक एक करके जो क्लासेस आएंगे वह इसके मतलब लोकगीत शिष्ट गीत के बाद आएंगे, ठीक है। चलिए, तो आज के लेक्चर में हम लोग क्या देखने वाले हैं, सोहान लागे रे पुस्तक के दस गीत, मतलब उसका स्टार्ट कर रहे हैं। बाकी हम लोग आज की क्लास में क्या देखेंगे पहले मैं बता रखा हूँ कि हम लोग लेखक के बारे में देखेंगे, ठीक है। तो देखिए, खोरठा शिष्ट गीत में दस गीत आपको पढ़ने हैं, यानी जो सोहान लागे रे पुस्तक है उसमें से आपको दस गीत पढ़ने हैं, जो कि JSSC CGL के सिलेबस में स्पेसिफाई है। जो गीत के नाम है, देखिए मैं गीत का नाम क्यों रख रहा हूँ यहाँ पे, देखिए बहुत से स्टूडेंट ना क्या होता है कि ये जो दस गीत हैं और इनके लेखक का नाम अगर अचानक आप पूछ देंगे तो वो नहीं बता पाएंगे, लेकिन वो ना डीप क्वेश्चन के तलाश में परेशान रहते हैं। तो मैं बता दूं कि अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर देखेंगे तो क्वेश्चन जो होते हैं ना स्ट्रेट फॉरवर्ड पूछे जाते हैं, ज़बरदस्ती आप डीप के तलाश में ना घूमें। मतलब जो ओवर ऊपर से जो क्वेश्चन दिख रहे हैं आपको, जो सामने दिख रहा है क्वेश्चन, पहले ना उनको मतलब कंठस्थ करने का प्रयास कीजिए, क्योंकि ये जो दिख रहा है ना ऊपर ऊपर जो सिलेबस दिखता है या फिर जो सामने से दिखता है सिलेबस, वो उसको कंप्लीट करना ही एक कॉम्प्लिकेटेड काम है, वो आसान काम नहीं है। आप जब सेट वगैरह लगाइएगा तब आपको एहसास होगा कि मैं तो ऐसे माइनर मिस्टेक कर रहा हूँ जो तो मतलब मतलब सबको पता होना चाहिए, ठीक है। तो हम लोग इसलिए मैं यहाँ पे सारे दसों कवि गीत का मैं नाम बता दे रहा हूँ, हेडिंग पढ़ दे रहा हूँ और उसके लेखक का नाम बता रहा हूँ। यकीन मानिए यहाँ से भी दो तीन क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे और आप मतलब डीप के तलाश में रह जाएंगे और डायरेक्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे। तो पहला जो गीत है वह है मांदर बाजे रे बांसी बाजे रे, जिसके गीतकार कौन है? तो सुकुमार जी यानी सुरेश कुमार विश्वकर्मा। दूसरा है बोने पाकले सैया कोयर, दिनेश दिनमणि जी के द्वारा लिखा गया है। सोहन लागे रे जो कि इस पुस्तक का नाम है और यहाँ पे एक गीत भी शामिल है, तो गीत के रचवैया कौन है? तो शांति भारत, कंफ्यूज नहीं होइएगा, बुक के संकलनकर्ता और बुक के संपादक। और ये जो सोहन लागे रे गीत है इसके अलग अलग रचवैया लोग हैं, उस पर हम लोग अभी आएंगे। कते सुंदर छोटा नागपुर दीपक सवाल जी के द्वारा लिखा गया है। हमर भारत महान अंबुज कुमार जी के द्वारा लिखा गया है। मिली के रहिया प्रदीप कुमार दीपक जी के द्वारा लिखा गया है। सांझे हासे झींगा फूल महेंद्र नाथ गोस्वामी जी के द्वारा लिखा गया है। बोन रक्षा जीवन रक्षा अनीता कुमारी जी के द्वारा लिखा गया है। सेवातिक बावड़ी मेला सुभद्रा कुमारी जी के द्वारा लिखा गया है। और जय माँ जननी शिवनाथ परमानिक जी के द्वारा लिखा गया है। तो ये इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिए। देखिए फ्रेंड्स, खोरठा लोकगीत एवं शिष्ट गीत में अंतर थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। बाकी मैं अभी बताया कि इस वीडियो में मैं डिटेल में बताया था, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं डाल दिया हूँ, आप इसे देख लीजिएगा, ज़रूर देख लीजिएगा, बहुत अच्छा वीडियो है। आपको मतलब जो कुछ एक कॉम्प्लिकेशन है ना लोकगीत को लेके वो दूर हो जाएगा इस वीडियो से, ठीक है। लेकिन फिर भी शॉर्ट में बता देता हूँ, लोकगीत और शिष्ट गीत में क्या अंतर है। जो मेजर अंतर है फ्रेंड्स वह यह है कि ये खोरठा क्षेत्र का मौखिक, अलिखित एवं पारंपरिक खजाना है। कौन? तो लोकगीत। शिष्ट गीत क्या होता है? तो ये खोरठा क्षेत्र का रचित यानी लिखित एवं रचित एवं लिखित खजाना है। तो ये देखिए मौखिक है, मतलब कोई मतलब गीत क्या होता है, लोग सुख में दुख में लोग मतलब जो अपना भाव प्रकट करते हैं उसे गीत के रूप में प्रकट करते हैं, ठीक है। तो ये जो लोकगीत होता है वो मतलब समाज का संपत्ति होता है, इसके लिखवैया का मतलब नाम पता नहीं होता है। एग्जैक्टली अगर एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से देखें तो आपको बस इतना ही याद रखना है कि लोकगीतों के रचनाकार अज्ञात होते हैं और शिष्ट गीतों के रचनाकार या गीतकार जो होते हैं वो ज्ञात होते हैं, ठीक है। इतना ही याद रखिए, क्लियर हो जाएगा। लोकगीत जो होता है फ्रेंड्स वह सामाजिक संपत्ति है, यानी इस पर पूरे समाज का अधिकार होता है। और शिष्ट गीत किसी व्यक्ति विशेष द्वारा लिखा जाता है, इसलिए इस पर लेखक या व्यक्तिगत अधिकार होता है। थोड़ा सा ना जो लोकगीत होता है फ्रेंड्स वह मतलब परिवर्तनीय होता है कि अगर आप देखेंगे शादी ब्याह में गीत गाया जाता है ना, तो कुछ में अगर गाली वगैरह या फिर कुछ में अगर मतलब किसी को मतलब थोड़ा तेकार मारना हो, कुछ मारना हो, तो उस बंदे का फलना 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 नाम लेकर गीत को गाया जाता है। तो यहाँ पे क्या होता है, थोड़ा बहुत परिवर्तन होता है, लोग अपने अकॉर्डिंग गीत में परिवर्तन करते हैं। लेकिन जो शिष्ट गीत होता है वहाँ पे परिवर्तन नहीं होता है, क्योंकि लेखक ने लिख दिया तो लिख दिया, आप उसमें परिवर्तन नहीं कर सकते। ठीक है, I hope कि ये पॉइंट क्लियर हो गया। और मे बी यहाँ से एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा। क्या पूछा जाएगा अभी हम जब लास्ट में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराएंगे तो वहाँ पे देखेंगे। सोहान लागे रे पुस्तक, इसके संपादक कौन है फ्रेंड्स? तो दिनेश दिनमणि सर हैं, उनके द्वारा इस पुस्तक का संपादन किया गया है। उन्होंने इस पुस्तक का संपादन किया है। मतलब संपादक का मतलब क्या होता है कि अगर कोई पुस्तक है, मतलब कोई मान लीजिए मैं ही एक पुस्तक तैयार किया हूँ, लेकिन मुझे भाषा का अगर खूब डीप नॉलेज नहीं है, तो मैं चाहूँगा कि मैं ना अपनी जो पुस्तक है उसका संपादक किसी ऐसे भाषाविद को चुनूँ जिसे भाषा का पूरा जानकारी है। मान लीजिए मैंने किताब लिखा और मुझे लगा कि नहीं, थोड़ा सा मैं खोरठा अच्छे से मतलब खूब डीपली नहीं जानता हूँ, मुझे लगा कि आ, मैं बी एन ओहदार सर से संपर्क करूं और उन्हें बोलूं कि सर इसमें कहीं एरर है तो आप इसे देख दीजिए पूरे अच्छे तरह से, इसे मतलब एक बार सरसरी नज़र से आप इसको देख लीजिए और इसको मतलब एक परि, मतलब परिपक्व कंटेंट के रूप में भाषा और भाषा शुद्धि वगैरह ना रहे उस तरह से तैयार कीजिए। तो अगर उनकी आंखों से सब चीज़ें गो थ्रू होगा तो उस पुस्तक के एडिटर या संपादक कौन कहे जाएंगे? बी एन ओहदार सर। ठीक है, तो यहाँ पे जो दिनेश दिनमणि सर है उन्होंने क्या किया है? संपादन का काम किया, यानी इस पुस्तक के वे संपादक हैं। अब इसमें जो गीत छपे हैं फ्रेंड्स इस पुस्तक में सोहान लागे रे, उसके संकलनकर्ता कौन है? तो शेखर सरदेंदु। कौन है? शेखर सरदेंदु सोहान लागे रे पुस्तक के संकलन करता है। जिस प्रकार से एक बथिया डोंगल महुआ में संतोष कुमार महतो और संपादक भी थे और डोंगवैया भी थे, लेकिन यहाँ पे क्या है, सोहान लागे रे पुस्तक में संपादक है दिनेश दिनमणि सर और संकलन करता है शेखर सरदेंदु। तो ये दो चीज़ आपको याद रखना है। चलिए अब हमारा ट्रेंड होता है कि एक साइड हम लोग बुक को देख लेते हैं, दूसरे साइड हम लोग एडिटर को देख लेते हैं। ठीक है, तो बुक के बारे में हम लोग जानते हैं कि खोरठा गीत एवं पहेली संकलन है। सोहान लागे रे जो पुस्तक है वह सिर्फ खोरठा गीत संकलन नहीं है, खोरठा गीत के अलावे इस पुस्तक में पहेली भी है। तो आपको ध्यान रखना है कि खोरठा गीत एवं पहेली संकलन है, यहाँ से भी प्रश्न पूछे जा सकते हैं, आपको ऑप्शन दे देगा और प्रश्न पूछ लेगा। अब इस पुस्तक का प्रथम संस्करण कब प्रकाशित हुआ फ्रेंड्स? तो 2006 में, और जिसके प्रकाशक कौन थे? तो धारा संस्था जैना मोड़ बोकारो। फ्रेंड्स अगर आप इसका जो ओरिजिनल, कई बार जब अब ओरिजिनल टेक्स्ट बुक लाते हैं ना, तो उसके जो स्टार्टिंग के 2-3 पेज होते हैं, अपनी बात, भूमिका, लेखक के कलम से, इन सब चीज़ों को भी पढ़ा कीजिए। बहुत सा ना बुक का ओवरव्यू निचोड़ वहाँ से मिल जाता है। तो अगर आप इस पुस्तक का जो लेखक के कलम से जो दिनेश दिनमणि सर के द्वारा लिखा गया है, वहाँ पे सर ने बताया है कि धारा संस्था के द्वारा 2006 में यह पहली बार पुस्तक प्रकाशित किया गया था। तो ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से प्रश्न पूछे जा सकते हैं। द्वितीय संस्करण फ्रेंड्स 2019 में आया, जिसके प्रकाशक कौन थे? तो पृथ्वी प्रकाशन नई दिल्ली के द्वारा यह प्रकाशित किया गया।
अब इस पुस्तक के संपादक कौन है, मैं पहले ही जिक्र कर रखा हूँ, दिनेश दिनमणि जी। और संकलनकर्ता कौन है, तो शेखर शरदेंदु जी। तो ये आपको याद रखना है, संकलनकर्ता को ही डोंगवैया कहते हैं, मतलब चून बीज के उसको एक बुक के रूप में तैयार करना। इस पुस्तक में फ्रेंड्स कुल गीतों की संख्या कितना है, तो 46। और प्रथम कविता का बात करें, देखिए प्रथम कविता जैसे प्रश्न एग्जाम में पूछे गए हैं, लेकिन यहाँ पे मैं कहूँगा कि ये थोड़ा सा ना लेस इंपॉर्टेंट है, उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है, लेस इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो लेकिन फिर भी आप ध्यान रखिए कि प्रथम कविता कौन है, ए my go my, Sukumar ji के द्वारा, सुरेश कुमार विश्वकर्मा जी के द्वारा यह लिखा गया है। अंतिम कविता कौन है, तो चासा गीत हीरालाल सोरेन जी के द्वारा लिखा गया है। पहेलियों की संख्या यानी जिसे जान कहीं कहनी कहते हैं, उनकी संख्या कितना है, तो 94। इसमें 94 पहेलियां भी सम्मिलित हैं इस पुस्तक में। इस पुस्तक में है अपनी बात, जो कि शेखर शरदेंदु जी के द्वारा लिखा गया है, जो संयोजक मांदर सांस्कृतिक दल कसमार बोकारो के संयोजक भी हैं। तो ये कुछ खास चीज़ें जो आपको बुक के बारे में पता होना चाहिए, और इतना मुझे लगता है इनफ है, इससे बाहर कुछ भी नहीं पूछा जाएगा। मूल नाम जानिए, लेख जो एडिटर हैं, संपादक हैं, उनका मूल नाम क्या है, तो दिनेश कुमार। इन्हें साहित्यिक नाम मिला हुआ है दीनमणि जी का। तो साहित्यकार के रूप में ये प्रख्यात हैं दिनेश दिनमणि। कहीं कहीं आपको दिनेश कुमार दिनमणि भी दिखेगा, तो don't worry, इतना कंफ्यूज नहीं होना है, ये दोनों चीज़ आप ध्यान में रखिए। उपनाम की बात करें तो इनका उपनाम क्या है, दीनमणि, ठीक है। चलिए, इनका जन्म से रिलेटेड प्रश्न प्रीवियस ईयर यानी टीजीटी 2017 में जो एग्जाम हुआ था वहाँ पे पूछा गया था। इनका जन्म कब हुआ था फ्रेंड्स, तो 13 सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर को, यानी 13 सितंबर 1969 को इनका जन्म हुआ था। जन्म स्थान क्या था फ्रेंड्स, तो बारीडीह जैनामोड़ बोकारो, यह भी प्रश्न टीजीटी 2017 में पूछा गया है। माँ का नाम क्या था फ्रेंड्स, तो फूलू देवी, टीजीटी 2017 में पूछा गया है। पिता का नाम महेश्वर महतो, टीजीटी 2017 में पूछा गया है। अभी मैं बोला था ना कि प्रश्न हाईलाइटेड पूछे जाते हैं, तो एक टीजीटी का एग्जाम मतलब छोटा मोटा एग्जाम नहीं होता है, अच्छा लेवल का एग्जाम होता है। तो जब वहाँ पे इस तरह से प्रश्न पूछे जा रहे हैं तो क्या गारंटी कि इस बार एकदम से आपको एकदम आ, ये गीत के बीच से जाके जो वर्ड है उसका भावार्थ पूछ लेगा? बिल्कुल नहीं। एग्ज़ाम सेट करने वाले लोग भी यही हैं जो अभी आपको पढ़ा रहे हैं और जिन्होंने पहले सेट कर रखा है। ऐसा नहीं कि पूरे से एकदम जनरेशन गैप हो गया। तो भाई आप अगर मतलब अगर खूब पढ़ना ही है, जान ही झोंकना है, तो पेपर थ्री में झोंकिए ना, क्योंकि आप अभी जॉब लेने के लिए पढ़ रहे हैं ना और आपके पास समय कम है। थोड़ा सा स्मार्ट स्ट्रेटजी नहीं अपनाएंगे तो पढ़ते रह जाएंगे और फिर पढ़ते रह जाएंगे, ठीक है।
शिक्षा की बात करें तो एमए हिंदी और खोरठा दोनों में इन्होंने एमए किया है। वर्ष 2003 से फ्रेंड आरटीसी कॉलेज दड़दाग और मांझी में खोरठा और हिंदी के प्राध्यापक के रूप में कार्य कर रहे हैं। साथ ही फ्रेंड जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग आरयू में ये सहायक प्राध्यापक कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे ये वहाँ पे भी सहायक प्राध्यापक है, तो ये दो चीज़ें ध्यान रखिए। बाकी आरटीसी कॉलेज दड़दाग और मांझी से रिलेटेड प्रश्न भी टीजीटी 2017 में पूछा गया है। लेखन की बात करें तो ये कहानी भी लिखते हैं, कविता भी लिखते हैं, गीत भी लिखते हैं, नाटक भी लिखते हैं और निबंध भी लिखते हैं। इस पुस्तक में भी देखेंगे तो बहुत सारे इनके गीत छपे हैं इस पुस्तक में, ठीक है। सम्मान की बात करें तो इन्हें खोरठा रत्न मिला है बोकारो खोरठा कमेटी के द्वारा, तो यह भी आप ध्यान रखिए। दिनेश दिनमणि जी की प्रमुख रचनाएं की बात करें फ्रेंड्स तो फूल कोबिक झोर, देखिए मैं ना इनके वही रचनाएं शामिल किया है वहाँ पे। थोड़ा सा मैं लेट से ज़रूर वीडियो लाता हूँ, लेकिन थोड़ा सा रिसर्च करना होता है ना, कुछ भी डिलीवर नहीं कर दिया, मतलब ऐसा नहीं कि मैं मतलब किताब दो उठाया पंद्रह ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट कर लिए और इवन किसी को मैं बोल भी दूँ तो फटाक से सेट कर देगा और उसे मैं वीडियो के रूप में ले आऊँ, लेकिन उसका क्या यूज हुआ, उससे आपका ना समय का बर्बादी है, ठीक है। और मैं नहीं चाहता कि Study4Goals के बच्चों का समय बर्बाद हो। ईच एंड एवरी सेकेंड का अगर वैल्यू आप जानते हैं तो आपको एग्जाम में सेलेक्ट होने से कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। ये बात आप ना गांठ बांध के रख लीजिए कि अपने समय का वैल्यू आपने पहचान लिया, एक सही स्ट्रैटेजी से चलना आपने सीख लिया, तो सक्सेस से आपको कोई नहीं रोक सकता है, ठीक है। तो दिनेश दिनमणि जी के वैसे रचनाएं जो खास खास पुस्तकों में सम्मिलित है, जस्ट लाइक झारखंड अधिविद् काउंसिल के द्वारा रिकमेंडेड बुक्स में, या फिर जो एकदम फेमस बुक है जस्ट लाइक खोरठा गद्य पद्य संग्रह, इन सब में उनकी कौन सी रचनाएं प्रकाशित हैं उन्हें मैं सम्मिलित किया हूं। और मजे की बात, मैं बाद में जब प्रीवियस ईयर ढूंढा ना तो वहाँ से क्वेश्चन भी पूछे गए थे। चलिए देखते हैं कैसे। फूलकोबिक जोर इनकी कहानी है जो नाइन्थ क्लास की जो पाठ्य पुस्तक है जैक बोर्ड की दो डायर परास फूल, उसमें पढ़ना है। तो ये इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछा गया, मे बी यहाँ से पूछ लिया जाए। दूसरा है फ्रेंड्स ए मानुस कविता है, यहाँ से प्रश्न टीजीटी 2017 में पूछा गया है। इंजरियाक बांटा कविता है, और ये दोनों ना कविताएं टेंथ क्लास की जो पाठ्य पुस्तक है दो डायर जिरुल फुल उसमें शामिल है। और ये जो दोनों पुस्तकें हैं फ्रेंड्स वह जैक द्वारा स्वीकृत पुस्तकें हैं, तो आप यहाँ से भी मगर कुछ मतलब एरर तो नहीं होना चाहिए। तो ये वैसे पुस्तकें जहाँ पे इनका रेफरेंस मैं इसलिए लेता हूँ कि कई बार आपके अगर क्वेश्चन गलत भी हो गए JSSC में तो आप यहाँ से चैलेंज कर सकते हैं और ये एक प्रॉपर सोर्स होगा, ठीक है। अगला है धर्म करम, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये उत्पाद सिपाही वगैरह हम देखेंगे तो आपको ये सिलेबस में पढ़ना है। और यहाँ यह ना धर्म कर्म के लिखवैया कौन है, तो ये पंचायत सचिव 2017 में प्रश्न यहाँ से, और उत्पाद सिपाही 2019। मतलब सोच रहे हैं ना, एक ही क्वेश्चन भाई रिपीट हो रहा है, मतलब बनाने वाला अगर चाहे तो खूब टफ क्वेश्चन बना सकता है, लेकिन क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं। और ऐसा नहीं कि इस बार रिपीट नहीं होगा, इस बार भी रिपीट होगा, ठीक है। तो खोरठा गद्य पद्य संग्रह में, जो कि एक मतलब बहुत ही मतलब अच्छी पुस्तक है, 1989 में प्रकाशित हुआ, ए के झा सर थे, सर इसके प्रधान संपादक हैं। दूसरा प्रकाशन 2020 में हुआ। तो यहाँ इसमें ये धर्म कर्म कहानी छपा है। पगली मोर गेली कहानी है और यह टीजीटी 2017 में पूछा था, इसलिए मैं शामिल कर दिया। इसके अलावा इनका एक पुस्तक है आधुनिक खोरठा व्याकरण और रचना, यह बहुत अच्छा पुस्तक है। आप अभी वर्तमान में अगर व्याकरण वाला सेक्शन अच्छे से करना चाहते हैं तो ये पुस्तक जरूर खरीद लें। दिनेश दिनमणि सर के द्वारा लिखा गया बहुत अच्छा ग्रामर का बुक है, ठीक है। इसके पढ़ने से आपके जो मार्क्स हैं वो पक्का टेस्ट वगैरह में बढ़ जाएंगे। Study4Goals के मॉक टेस्ट लगाइए, वहाँ पे भी बढ़ जाएंगे। संपादक और सह संपादन का भी इन्होंने काम किया है, जस्ट लाइक सोहान लागे रे के ये संपादक हैं, जो कि 2006 और 2019 में प्रकाशित हुआ है। तितकी पत्रिका सबसे पहले विश्वनाथ दसौंधी राज जी ने प्रकाशित किया था 1977 में। उसके बाद 1983 में ए के झा सर के द्वारा प्रकाशित किया जाने लगा और बाद में तितकी पत्रिका का जो प्रकाशन है शायद वर्तमान में भी हो रहा है, वह दिनेश दिनमणि सर और शायद शांति भारत सर के द्वारा प्रकाशित किया जा रहा है। तो ये, ये भी ध्यान रखिए ना। युद्धरत आम आदमी सह संपादक हैं, हिंदी पत्रिका है, उसके सह संपादक कौन है? दिनेश दिनमणि सर। खोरठा लोक साहित्य जो कि आपके सिलेबस में है, जहाँ से आपको 10 लोक कथा पढ़ने हैं, और यह पुस्तक जो है उसके जनजातीय शोध एवं कल्याण संस्थान झारखंड, अ, सरकार के द्वारा प्रकाशित है। तो इसके जो संपादन में सहभागिता है वह दिनेश दिनमणि सर का है। दो डायर जिरहुल फूल यह टेंथ की पुस्तक है, उसके संपादक मंडल में ये शामिल है, और दो डायर परास फूल जो कि नाइन्थ की पुस्तक है उसके संपादक मंडल में भी ये शामिल है। तो इतनी खास चीज़ें हैं, या अगर आप ध्यान में रखेंगे तो मुझे नहीं लगता इससे बाहर कोई क्वेश्चन पूछा जाएगा। अबाउट अ डोंगवैया या संकलनकर्ता सोहान लागे रे के कौन है? तो शेखर सरदेंदु। इनके संदर्भ में कंटेंट मैं अपडेट करूंगा, तो जब मैं एप्लीकेशन पे इसका पीडीएफ अपडेट करूंगा तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो इसको लेके परेशान नहीं होना है, ठीक है। जो चीज़ अगर आपको मार्केट में नहीं मिल रहा है ना, तो आप मान लो कि वहाँ से क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ठीक है। और अगर नहीं मान रहे हो तो परेशान होते रहो, खोजते रहो, ढूंढते रहो, आपकी मर्जी। और अगर आप समझदार हो तो मान लो और बाकी समय जगह पे लगाओ, ठीक है। अब आते फ्रेंड्स इस पुस्तक या संपादक एवं संकलनकर्ता से क्या प्रश्न बन सकते हैं या प्रीवियस ईयर में क्या पूछे गए हैं। तो यहाँ पे जनरली मैं एक ना फॉर्मेट आपको बता रहा हूँ कि इस तरह से प्रश्न पूछे जाते हैं और ऐसे प्रश्न वो पूछे गए हैं या ऐसे प्रश्न पूछे जा सकते हैं, ठीक है। बाकी चलिए हम लोग देखते हैं। पहला तो प्रश्न वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है इस सेक्शन से कि आपसे पूछ लेगा शिष्ट गीत केकरा कहल जाए, ठीक है। तो यहाँ ऑप्शन देखिए, जेकर रचनाकार कर पता चले है, जे लिखित रूपे पावल जाहे, ए और बी दुयो, और जेकर रचना करके कोनो पता नाय है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स? ऑप्शन सी, ए और बी दुयो, जेकर रचना कर कर पता चले है और जे लिखित रूपे पावल जाए। ठीक है, तो वेरी इजी क्वेश्चन ना, अब थोड़ा सा कंफ्यूज नहीं होना है। यहाँ पे पूछ रहा है शिष्ट गीत और आप एकदम पूरे धुन में हैं एग्जाम में और लोकगीत याद रखे हुए हैं और जेकर रचना करके कोनो पता नहीं, टिक मार के ओ एम आर वाला सिस्टम है रंग दिए और फिर घर आके देख रहे अरे ये लगा दी क्या आ गए हम। तो ये गलतियाँ से बचने के लिए क्या करने हैं, मॉक टेस्ट लगाने हैं ज़्यादा से ज़्यादा। किसी का भी मॉक टेस्ट हो लगाइए, हर दिन लगाइए। मैंने एक चैलेंज कर रखा था कि लास्ट 75 डेज 75 मॉक टेस्ट, तो वो उसमें डेली अपडेट करता हूँ अपने YouTube चैनल पे, फलना डेज फलना डेज, तो वहाँ पे आप मार्क्स भी लिख सकते हैं। ठीक है, वो अच्छा पहल है। बाकी दूसरा है सोहन लागे रे किताब, किताबें, रुकिए एक सेकेंड। दूसरा क्वेश्चन है सोहान लागे रे किताबेक संपादक के हत। तो ध्यान रखिए क्वेश्चन ना गौर से पढ़ना है। यहाँ पे पूछा है सोहन लागे रे पुस्तक के संपादक कौन है। बहुत समय होता है, पता है आपको, दो घंटा समय जो होता है सौ क्वेश्चन बनाने के लिए वो बहुत होता है। अब अगर कोई जो खूब अच्छे से पढ़ के गया ना, चालीस मिनट तीस पैंतीस मिनट में पूरा क्वेश्चन बना लेगा। तो भाई थोड़ा सा बचा के क्या करोगे समय, अच्छे से क्वेश्चन पढ़ पढ़ के लगाना है ना, वो एम आर वाला सिस्टम है ना, अच्छे से पढ़ना है। तो आपको ये क्वेश्चन पढ़ते समय ध्यान रखना है संपादक पे, और संपादक का जब जिक्र किया है सोहन लागे रे तो कौन हो जाएंगे, दिनेश दिनमणि सर। यहाँ पे ऑप्शन देखिए संतोष कुमार महतो, हाईलाइटेड, शेखर सरतेंदु जो कि इसके क्या हैं, डोंगवैया हैं, दयाल साव क्या है तो इसके कवर पेज को डिजाइन किए हैं। तो ऑप्शन आपको ना मतलब जान मतलब फैमिलियर लगेगा तो हड़बड़ा के आंसर नहीं करना है, सही आंसर देखना है। दिनेश दिनमणि जी हैं, ये ध्यान रखिएगा। तीसरा प्रश्न है फ्रेंड्स, सोहन लागे रे किताब एक संकलन करता या डोंगवैया के हत। अब ध्यान देना यहाँ पे संकलन करता और डोंगवैया, तो संकलन करता कौन है, शेखर सरदेंदु। यहाँ पे मैं नियरेस्ट ऑप्शंस दिया हूँ तो कंफ्यूज नहीं होना है। चौथा प्रश्न है फ्रेंड्स, सोहन लागे रे किताब एक पहिल संस्करण के प्रकाशक के है। जो पहला संस्करण था उसके प्रकाशक कौन है, तो धारा संस्था जैना मोड़ बोकारो। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आप याद रखिएगा, यहाँ से प्रश्न पूछा जा सकता है। पांचवा प्रश्न है फ्रेंड्स, प्रोफेसर दिनेश दिनमणि के जन्म कब भेल है। संयुक्त स्नातक प्रशिक्षित शिक्षक 2016, जिसका एग्जाम कब हुआ था 2017 में, और यहाँ पे प्रश्न पूछा गया तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, तेरह सितंबर उन्नीस सौ उनहत्तर। सोचो ना आप, इतने सारे लेखक हैं, इन लेखकों का जन्मदिन और मृत्यु याद रखना भी एक बहुत कठिन काम है। जब तक आप ये प्रैक्टिस मेक्स मैन परफेक्ट वाला थ्योरी नहीं अप्लाई कीजिएगा तो यही याद नहीं कर पाइएगा। सो प्लीज़ वो जो डीप के तलाश में है ना, उनसे मेरा रिक्वेस्ट है कि जो मतलब मैं बता रहा हूँ उसे पढ़िए, आप यकीन मानिए कि आपके क्वेश्चन नहीं छूटने वाले हैं। बाकी इसे कर लीजिए ना, मॉक टेस्ट में 90 95 लाना शुरू तो कर दीजिए, फिर मैं अपने ही मॉक टेस्ट आपको टफ करते जाऊंगा जानबूझ के, ताकि क्या है 25 के बाद मैं क्वेश्चन जानबूझ के टफ कर दूंगा, ताकि आपका जो और डीप है वह वह भी उसका भी जांच हो सके, ठीक है। लेकिन फ़िलहाल क्या है कि ऊपर वाला जो है ओवरव्यू है, ओवरव्यू क्या मैं बार बार ओवरव्यू बोल रहा हूँ, वो ही मतलब प्रैक्टिकल कंटेंट है, ठीक है। चलिए छठा प्रश्न है, दीनमणि जी के मायक नाम बतावा टीजीटी 2017 में, तो कौन थी? फुल्लू देवी, ठीक है, ध्यान रखिए। सातवां प्रश्न है फ्रेंड, दिनेश दिनमणि कौन कॉलेज एक प्रोफेसर लागत, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा? आरटीसी और मांझी। अब अगर प्रश्न में पूछ दे, एक और ऑप्शन दे दे कि जनजातीय मतलब क्षेत्रीय जनजातीय क्षेत्रीय विभाग रांची यूनिवर्सिटी, अगर ये ऑप्शन दे दे तो वो क्या हो जाएगा, यहाँ पे ए और बी दोनों हो सकता है, ठीक है, क्योंकि मैं अभी बताया हूँ ना, देखिए कहाँ बताया हूँ, चलिए बैक जाता हूँ भाई, किधर गया, हाँ मैं बताया हूँ ना यहाँ पे कि ये अभी वर्तमान में जनजातीय एवं क्षेत्रीय विभाग, देखिए थोड़ा सा मिटा लेता हूँ, वर्तमान में जनजातीय एवं क्षेत्रीय भाषा विभाग आरयू के सहायक प्राध्यापक भी हैं। तो अगर ऑप्शन में ये भी डाल दे और फिर पूछ दे ए और बी दियो तो कंफ्यूज नहीं होना है, आंसर कर लेना है, ठीक है। आठवां प्रश्न है फ्रेंड्स, सोहन लागेरे कैसन किताब है? तो देखिए लोकगीत संग्रह, शिष्ट गीत संग्रह, इस तरह से ऑप्शन होगा। तो यहाँ पे देखेंगे ना बुक के कवर पेज पे लिखा हुआ मिल जाएगा कि खोरठा गीत एवं पहेली संकलन, ठीक है। तो ये सब एकदम इजी क्वेश्चन है, परेशान नहीं होना है। सोहान लागे रे के प्रकाशन बछर है, तो अगर डायरेक्ट प्रकाशन बछर पूछे तो इसका मतलब है कि पहला प्रकाशन बछर आपसे पूछ रहा है, तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी 2006, ठीक है। सोहान लागे रे शिष्ट गीत लिखवैया हथिन। देखिए यहाँ ये कंफ्यूज करने के लिए मैं डाला हूँ और ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यहाँ पे भी आपको मिस नहीं करना है ना। मैं पूछ, पूछ दिया सोहान लागे रे शिष्ट गीत पूछ दिया, उसके लिखवैया कौन हथिन, तो तेजी में ना दिनेश दिनमणि नहीं मार देना है, या तो फिर शेखर सत्येंदु नहीं मार देना है, क्योंकि मैंने पूछा शिष्ट गीत के लिखवैया, मैंने नहीं पूछा कि इस पुस्तक के संकलनकर्ता कौन है, मैंने ये नहीं पूछा कि इस पुस्तक के संपादक कौन है। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? शांति भारत, ठीक है। समझिए, ध्यान रखिए, इस तरह से प्रश्न पूछे जाएंगे। 11वां प्रश्न है फ्रेंड्स, धर्म करम कहनी के लिखवैया हत, तो धर्म करम कहनी के लिखवैया कौन है? दिनेश कुमार दिनमणि जी हैं, पंचायत सचिव 2017 और एक्साइज कांस्टेबल 2019 में यह प्रश्न पूछा गया है। 12वां प्रश्न है फ्रेंड्स, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में करना है। दीनमणि जी प्राचीन काल की नाम एक डाक हत, मतलब दीनमणि जो हैं वो प्राचीन काल को किस नाम से वो पुकारते हैं या डाक हत मतलब बोलते हैं। तो आपके पास ऑप्शन, ऑप्शन है बीज, बीज जवपन, बीज जवपन, गोड़ाक पहर, आदिकाल और भक्ति काल। तो इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है, आप बताइए। और ये प्रीवियस ईयर में प्रश्न पूछा गया है, तो इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं देखता हूँ कि वो जो डीप वाले हैं ना, वो डीप के तलाश में जो रहते हैं वो लिखिए, आपके लिए है प्रश्न, ठीक है।
और बाकी इस पार्ट से मैं बारह क्वेश्चन इसलिए बता दिया क्योंकि थोड़ा सा ना मैं, मेरे साथ एक इशू है, मेरे साथ ना मैं प्रॉप कम्प्लीटली फ्री नहीं हूँ कंटेंट बनाने के लिए। इस कंटेंट बनाने के अलावा मुझे अपने मतलब प्रोफेशनल वर्क करने होते हैं। तो बाकी आप जानते हैं कि मैं जिस विभाग से बिलोंग करता हूँ थोड़ा सा हेक्टिक लाइफ होता है, तो वहाँ से समय बचाता हूँ, इसलिए मैं कम प्रश्नों को कराता हूँ। कोशिश है हमारा कि अभी मैं जल्दी जल्दी कंटेंट बनाऊँ ताकि जो हमारा जो कोर्स है वो राइट टाइम पे कंप्लीट हो सके, ठीक है। तो बाकी अब इस पार्ट से बनने वाले और 25 प्लस प्रश्नों का वो अभ्यास करना चाहते हैं तो सेक्शनल टेस्ट के रूप में Study4Goals ऐप पर यह उपलब्ध होगा। आप I hope कि जब आप वीडियो देख रहे हो तब यह वहाँ पे ऐड हो चुका होगा और आप उस टेस्ट को लगा सकते हैं। बाकी फ्रेंड्स, आप चाहते हैं कि आपको सारे कंटेंट प्रॉपर तरीके से एक जगह पे मिल जाए, व्यवस्थित रूप से मिल जाए, तो आप Study4Goals app download कर लीजिए, जहां पे आपको कंप्लीट video lecture, complete hand written notes और topic wise sectional test, previous year question, साथ ही पंद्रह फुल लेंथ मॉक टेस्ट और व्हाट्सएप ग्रुप, ये सब चीज़ मिल जाएगा। और ये भी बिलो वो इस प्राइस रेंज पे मिल जाएगा। आप जाइए Study4Goals आप ऐप डाउनलोड कीजिए और इस कोर्स को चेक कीजिए। ये कोर्स JSSC CGL 2023, स्नातक स्तरीय सहायक आचार्य सिक्स टू एट, नगरपालिका सेवा और औद्योगिक प्रशिक्षण अधिकारी और JSSC CGL विशिष्ट योग्यता, इन सारी परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट है। तब जाके इस, इस कोर्स से जुड़ सकते हैं। बाकी आपका ओरिजिनल फ़ी है ज्वाइनिंग लेटर लेके Study4Goals के ऑफिस पहुंचना, ये एक्चुअल फ़ी है, ठीक है। और इसके लिए ढेरों शुभकामना भी है। बाकी किसी प्रकार का क्वेरी है फ्रेंड्स तो eight nine eight six seven seven two seven three three Study4Goals का ऑफिशियल नंबर है, आप इस पर भी कनेक्ट हो सकते हैं। बाकी जो नेक्स्ट क्लास होगा वो मांदर बाजरे बांसी बाजरे सुकुमार जी का एक क्या है, एक मतलब गीत है जिसे हम लोग देखेंगे। बाकी मैं गायन शैली के मामले में जीरो हूँ तो हम लोग इसे पोइम के जैसा देखेंगे, क्योंकि एक्चुअली में हमारा मुख्य उद्देश्य क्या है, हमारा मुख्य उद्देश्य मार्क्स लाने हैं भाई, हमें सिलेक्शन लेना है, तो उस अकॉर्डिंग हम चीज़ों को देखेंगे और फटाफट देखेंगे बहुत कम समय में। मतलब इतने भी समय, इसमें तो मैं तीस मिनट लगा दिया, मतलब बहुत ही ज़्यादा समय ले लिया, वो सब में आपको पंद्रह मिनट से ज़्यादा नहीं जाने दूंगा। यह रहा JSSC CGL का कंप्लीट कोर्स का स्ट्रक्चर, आप देख लीजिएगा। अगर आप इसमें भी छूट चाहते हैं तो आप संडे सरप्राइज सेल का वेट कर सकते हैं। बाकी ये भी ज़्यादा नहीं है, एट्टी थाउजेंड सैलरी मिलता है, तो थोड़े मतलब if you are able then आपको जाना चाहिए इसके लिए, ठीक है। बाकी अगर आप पेपर थ्री के जो इस संडे को ना, इस संडे को पेपर थ्री का फुल लेंथ मॉक टेस्ट आएगा तीन से पाँच, संडे जो फ्री मॉक टेस्ट होता है उसमें पेपर थ्री का थ्री टू फाइव इस संडे को फुल लेंथ मॉक टेस्ट आएगा, तो उसे ज़रूर लगाइएगा। दो हज़ार प्लस लोग मॉक टेस्ट को लगा रहे हैं, तो आप उसमें अपना ग्लोबल रैंक वगैरह देख सकते हैं और बाकी उसका वीडियो सॉल्यूशन भी आ जाता है उसी दिन, तो संडे को तैयार रहिएगा। बाकी आप सफलता के बंडल से जुड़ना चाहते हैं तो आप जुड़ सकते हैं। पेपर वन के पंद्रह मॉक टेस्ट और पेपर टू में हमने यहाँ पे सुधार कर दिया कि पेपर टू में इसी कोर्स में हमने पेपर टू के रूप में खोरठा भी शामिल कर दिया, नागपुरी भी शामिल कर दिया और अंग्रेजी भी शामिल कर दिया।
और पेपर थ्री पचास मॉक टेस्ट हैं पेपर थ्री के। तो आप इन तीनों विषय से अगर बिलोंग करते हैं तो आप इस कोर्स से जुड़ सकते हैं और यह बहुत ही मतलब यहाँ पे बहुत अच्छे स्तर से हम लोग कंटेंट तैयार कर रहे हैं। बाकी कुछ कंटेंट जो ऐसे हैं जहाँ पे आपको इशू अगर आता है तो उसे हम लोग बहुत ही प्रॉपर तरीके से रिवाइज्ड वे में एक रिवाइज्ड फोल्डर करके हम लोग बना रहे हैं, तो वहाँ पे जाके आप मॉक टेस्ट लगा सकते हैं। उसके अलावा एक सिंगल अटेम्प्ट के साथ पेपर थ्री का एक मॉक टेस्ट भी है, तो उसे भी आप जाके ऐप पे चेक कीजिएगा। बाकी फ्रेंड्स यही दो महीना है ना ज़िंदगी बदलने का। मैं बार बार बोलता हूँ कि अगर आप एक बिलो मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं तो आपके लिए मंथली एक परमानेंट सोर्स ऑफ इनकम होना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। जॉब का वैल्यू क्या है मैं अच्छे से जानता हूँ। मैं जब पढ़ाई के दौरान बहुत मतलब एक छोटे छोटे अमाउंट के लिए ना मुझे सोचना पड़ता था, सोचना के बहुत मतलब सोचना ही पड़ता था यार। तो अपने लिए, अपनों अपनों के लिए, अपने माँ बाप के लिए अगर चाहते हैं कि मैं कुछ अच्छा करूँ, मतलब माँ बाप क्या चाहते हैं कि भाई मेरा बच्चा जो है ना वो अच्छे से सेट हो जाए। आप अगर उनके लिए कुछ विशेष ना भी करोगे ना तो वो ऐसा रिश्ता है कि वो आपकी खुशी में खुश रहेंगे। बाकी करना तो हमारा कर्तव्य है और करेंगे भी, ठीक है। तो चाहते हैं तो आप ये सत्तर दिन को ना एकदम अपने मतलब लाइफ का ना बेस्ट डेज बना दीजिए। Each and every second study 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 with a smart strategy. अगर इसे आप फॉलो करेंगे तो 2025 सीट बहुत होता है, आपका सिलेक्शन पक्का होगा। बाकी थोड़ा सा कंटेंट डिले आते हैं उसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा, मैं मजबूर हूँ, मैं कुछ नहीं कर सकता, लेकिन अब मैं कोशिश करूँगा कि और जल्दी जल्दी कंटेंट आए। बाकी आप पढ़ते रहिए, मेरा ढेरों शुभकामना है, मॉक टेस्ट वगैरह लगाते रहिए। मैं बहुत मेहनत से मॉक टेस्ट वगैरह तैयार करता हूँ और जो लोग देते हैं उन्हें समझ में भी आता होगा कि जो Study4Goals के जो खोरठा वगैरह के मॉक टेस्ट होते हैं वो बहुत अच्छे से तैयार किए जाते हैं एक प्रैक्टिकल वे में। तो ठीक है, उन सब का बेनिफिट उठाइए। बाकी कोई किसी प्रकार की क्वेरी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, आप टेक्स्ट कीजिएगा, मैं अपने स्तर से बेस्ट आंसर करने का प्रयास करूँगा। तो चलिए, ढेरों शुभकामना के साथ all the best for your upcoming exams and for your preparation. जय हिंद, जय झारखंड एंड जोहार।